तो CorelDRAW में हम जब डिज़ाइन बनाते हैं तो डिज़ाइन बनाने के लिए हम कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं तो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने के लिए हमें पिक टूल की आवश्यकता होती है। पिक टूल से हम क्या करेंगे, सिंपली लेफ्ट माउस बटन से ऑब्जेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और हमारा वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाता है। सेलेक्ट करने के बाद हम उस ऑब्जेक्ट पे काम करते हैं। आप सिंपली लेफ्ट क्लिक से क्लिक कीजिए, आपका ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। आपको कोई और ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना हो, सिंपली शिफ्ट की के साथ दूसरे ऑब्जेक्ट पे क्लिक कीजिए, आपका दूसरा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। आपने सपोज एक ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर दिया, आप दूसरा ऑब्जेक्ट भी सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको शिफ्ट की दबाकर दूसरे ऑब्जेक्ट पर क्लिक करना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के लिए पिक टूल लीजिए और पिक टूल का लेफ्ट क्लिक करके उसे होल्ड डाउन कीजिए, उसको दबाए रखिए और माउस की मदद से चारों तरफ लासो बनाइए। जो भी ऑब्जेक्ट लासो के अंतर्गत आएगा वो सारे ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएंगे। इस तरह से आप लासो टूल के माध्यम से शिफ्ट दबा के दोबारा अगर लासो बनाते हैं तो जिस ऑब्जेक्ट के अराउंड में आप लासो बनाते हैं वो ऑब्जेक्ट डिसलेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आप ऑब्जेक्ट को लासो के माध्यम से सेलेक्ट भी कर सकते हैं और डिसलेक्ट भी कर सकते हैं, अगेन शिफ्ट की दबा करके। अब हमारे पास ऑब्जेक्ट दो प्रकार के होते हैं, कुछ होते हैं ग्रुप और कुछ होते हैं अनग्रुप। स्टेटस बार में हमें ऑब्जेक्ट का स्टेटस देखने को मिलता है कि हमारा ऑब्जेक्ट ग्रुप है या अनग्रुप है, उसकी सारी जानकारी हमें यहाँ स्टेटस बार में मिलती रहती है। आप सिंपली ऑब्जेक्ट पर सेलेक्ट कीजिए, शिफ्ट दबाइए, दूसरा ऑब्जेक्ट हो जाएगा, शिफ्ट दबाइए, तीसरा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। अब माना आपके पास एक पूरा ग्रुप ऑब्जेक्ट है, ग्रुप मीन्स बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं और उनको हमने ग्रुप बना दिया है कंट्रोल जी करके। तो अगर हमको उसमें से एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है बिना ग्रुप को अनग्रुप किए, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल की के साथ उस ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे जो हमें सेलेक्ट करना है। जैसे ही हम उस ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। अब आप उस ऑब्जेक्ट को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, मूव कर सकते हो, उसको छोटा बड़ा करना है, वो सारी चीज़ें आप पिक टूल के माध्यम से ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं कि मेरा पूरा ये जो ये ऑब्जेक्ट, बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं, ये पूरा एक ग्रुप है और मैं एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना चाह रहा हूं, तो सिंपली मैं कंट्रोल की दबाकर उस ऑब्जेक्ट पर क्लिक करता हूं तो मेरा वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाता है। अब आपको ग्रुप ऑब्जेक्ट में सपोज ये ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है तो आप देखेंगे नॉर्मल जब हम ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करते हैं तो उस पर चारों तरफ जो हैंडलर है वो स्क्वायर फॉर्म में आते हैं, लेकिन जब ग्रुप में हम कोई ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं तो वो राउंडेड फॉर्म में हमको दिखाता है। इसका मतलब होता है कि हमने जो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया है वो किसी ग्रुप का ऑब्जेक्ट है। तो ये पहचान होती है ग्रुप और सिंपल ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने की। अगर उसके चारों तरफ डॉट स्क्वायर बन के आ रहे हैं, इसका मतलब वो अनग्रुप ऑब्जेक्ट है, एक इंडिविजुअल ऑब्जेक्ट है। अगर उसकी चारों तरफ ये डॉट बन के आ रहे हैं राउंड राउंड, तो इसका मतलब है कि वो ग्रुप का एक हिस्सा है। आप उस ऑब्जेक्ट को मूव कर सकते हैं लेकिन वो ग्रुप नहीं टूटेगा, ग्रुप ऐसे का ऐसा ही रहेगा। आप किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना चाहते हैं जो कि किसी और ऑब्जेक्ट के पीछे हो, बिहाइंड में हो, तो उस केस में हम Alt की दबाकर तब तक क्लिक करते रहेंगे जब तक कि हमारा पीछे वाला ऑब्जेक्ट सेलेक्ट ना हो जाए। Alt की के माध्यम से हम जो ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट के बिहाइंड में छिपा हुआ है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो Alt की के माध्यम से हम जो ऑब्जेक्ट पीछे छुपा हुआ है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अब हमारा कोई ग्रुप है, ग्रुप के अंदर कोई ऑब्जेक्ट ग्रुप में पीछे है तो उसको सेलेक्ट करने के लिए हम कंट्रोल के साथ Alt की दबाएंगे और उस ऑब्जेक्ट पर तब तक क्लिक करते रहेंगे जब तक कि ऑब्जेक्ट सेलेक्ट ना हो जाए। तो इस तरह से हम ऑब्जेक्ट का सिलेक्शन करते हैं CorelDRAW में। आप ऑब्जेक्ट मैनेजर के माध्यम से भी अपने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली विंडो में जाके डॉकर में जाके ऑब्जेक्ट मैनेजर को खोलना पड़ेगा। अब आप यहाँ जिस भी पेज पे हैं सिंपली आप उसको उस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, आपका वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा, आप उसको इधर उधर मूव कर सकते हैं। जिस भी ग्रुप पे आप क्लिक करते हैं, सपोज ये चार ग्रुप का दो, ये मैं तीन अलग अलग ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट की दबाकर या कंट्रोल की शिफ्ट की दबाकर, तो ये मेरे अलग अलग ऑब्जेक्ट, ये तीन अलग अलग ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो गए। अब मैं इनको सिंपली मूव कर सकता हूँ। तो ऑब्जेक्ट मैनेजर के थ्रू भी आप अपने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट या डिसेलेक्ट कर सकते हो। प्रक्रिया वही है, शिफ्ट के साथ बिना सेलेक्ट किए हुए ऑब्जेक्ट को क्लिक करेंगे तो वो सेलेक्ट हो जाएगा, और अगर दो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो रखे हैं तो शिफ्ट के साथ क्लिक करेंगे तो वो ऑब्जेक्ट आपका एक ऑब्जेक्ट जिस पर आप क्लिक करेंगे वो डिसेलेक्ट हो जाएगा। अच्छा ना हो। सपोज हम पेज नंबर वन पे या टू पे जाते हैं, पेज नंबर वन पे हम सेम वही प्रक्रिया है, हमको उस ऑब्जेक्ट पे ऑब्जेक्ट मैनेजर में क्लियर करना पड़ेगा और हमारा वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा, चाहे वो ग्रुप का हो चाहे वो अनग्रुप हो। हम ऑब्जेक्ट मैनेजर के थ्रू भी कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हमने एक पर्टिकुलर नाम उस लेयर को या उस ऑब्जेक्ट को दे रखा है तो हम इजीली उसको रिकग्नाइज कर सकते हैं। आप सपोज मेरे पास ये इस पेज में बहुत सारे ये ऑब्जेक्ट है, मैं इनको पहले तो ग्रुप करता हूँ। ये कंट्रोल जी किया या यहाँ पे जाके मैंने ग्रुप कर दिया। अब ये देखिए पूरा एक ग्रुप बन के यहाँ पे इस पेज नंबर फोर में आ गया है। अब मैं इस प्लस की पे सपोज मैंने बंद किया अभी ये ऑब्जेक्ट मैंने खोला और ये इस पे प्लस की पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये मेरा पूरा ऑब्जेक्ट बना हुआ है। एक प्लस पे मैंने क्लिक किया तो मेरे को दिखा रहा है कि इसमें इतने सारे ऑब्जेक्ट है। अब मैं जिस भी ऑब्जेक्ट पर क्लिक करूँगा ग्रुप में वो मेरा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैं कंट्रोल की दबाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली मैं यहाँ पे हम उस ऑब्जेक्ट पर ऑब्जेक्ट मैनेजर में क्लिक करेंगे और हमारा वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। अब हम उस पर कुछ भी इफेक्ट या ट्रांसफॉर्म या जो भी करना है वो सब कर, कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हमारे बहुत, ये मैं आपको एक कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। मैंने ये पूरा ऑब्जेक्ट लासो के माध्यम से सेलेक्ट किया। अब मैं चाहता हूँ कि मेरा बीच वाला जो कैमरा है वो डिसेलेक्ट हो जाए, तो मैं क्या करूँगा, शिफ्ट की शिफ्ट की दबाऊंगा और लासो ड्रैग करूँगा तो मेरा ये इतना पोर्शन डिसेलेक्ट हो जाएगा। दोबारा मैं चाहता हूँ कि ये कैमरा भी यहाँ से गायब हो जाए, सर्किल भी गायब हो जाए, तो मैं यहाँ पे लासो के माध्यम से तब तक क्लिक करता रहूँगा जब तक कि मेरा जो मैं चाहता हूँ सेलेक्ट करना वो सेलेक्ट ना हो जाए। तो ये देखिए मेरा बड़ा कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट है और मैं शिफ्ट की के माध्यम से बार बार क्लिक करके ये मैंने रेस को सेलेक्ट कर लिया। तो ये सारी विधियां हैं ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने की। एक तरीका और है, आप Alt की दबाकर अगर ऑब्जेक्ट, जिस भी ऑब्जेक्ट को हमारा लासो टूल छू लेगा वो हमारा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। ये अगर Alt की प्रेस करके हम लासो बनाते हैं, जहां जहां पर भी हमारा लासो टच होगा वो हमारा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट। ये सारी देखिए हमारी बहुत सारी लाइनें हैं। लासो के लिए क्या करना पड़ता है, पूरा ऑब्जेक्ट को कवर करना पड़ता है। लेकिन ये देखिए पूरा ऑब्जेक्ट मैंने लासो के माध्यम से सेलेक्ट किया, लेकिन मैं Alt की दबा के सिंपली ड्रैग करता हूँ तो जहाँ जहाँ पे भी मेरा ऑब्जेक्ट ये टच होगा वो मेरा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएंगे। तो ये सारी विधियां हैं ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने की। I hope आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। आगे भी मैं आपको बेसिक टू एडवांस सीरीज़ की और वीडियो, और उसके बाद हम अपना मेन काम सुनेंगे प्रोफेशनल डिजाइनिंग कैसे बनाते हैं, तो उस सबको सीखने के लिए मेरे साथ बने रहिए, क्योंकि पहले हमारा बेसिक क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप एक अच्छे डिजाइनर बन सकते हैं जब आपका बेस क्लियर होगा।